दक्षिट कश्मीर के सोपिया जिले के कनीपुरा इलाके में रविवार शाम हुए सडख हाथ से में एक पुलिस कर्मी की मौत हो गई जबकि दो अन्य घायल हो गए दरसल एक अधिकारी ने बताया कि सोपिया कस्वे के कनीपुरा पुल पर एक ट्रक और एक और आल्टो कार के बीच हाथ सा हुए जिसमें सोपिया के सोजी कैंप में तैना तीन पुलिस कर्मी घायल हो गई उन्होंने कहा कि तीनों को जिलास पताल सोपिया में स्थानंतरित कर दिया गया जहां उनमें से एक की पहचान सालाप करेवा के कॉंस्टेबल मुज्मिल एहमदार की रूप में हो जिसकी मौत हो गई नौने कहाईलों की पहचान रियासी के अमन प्रीथ सिंग और जम्मू के राहुल कुमार के रूप में की प्रातर दरपन न्यूस के लिए जम्मू कश्मीर से फिर्दोस एक काई